इस क्वेश्चन का आंसर देने से पहले मैं आपको पहले छोटा सा बैकग्राउंड दे देता हूं कि एग्जैक्टली क्या हुआ पिछले दस दिन में और अब उसके बेस पर मैं आगे क्या डिसीजन लेने वाला हूं। जैसे कि आप सब जानते हैं कि यूट्यूब ने अपनी टर्म्स एंड कंडीशंस में कुछ चेंजेस करे, जिसमें से एक सबसे बड़ा चेंज ये था कि अब जो भी ऐसे चैनल्स हैं यूट्यूब पर जो कि पार्टनर प्रोग्राम में नहीं है, उन सबके चैनल पर यूट्यूब अब ऐड चला सकता है और उस ऐड से जो भी रेवेन्यू आएगी वो सारी यूट्यूब खुद रखेगा, यानी कि जो कंटेंट क्रिएटर है उसको कुछ नहीं मिलेगा। तो जैसे कि आप सबको पता ही होगा कि मेरा जो यूट्यूब चैनल है उसको मैंने 2012 में लॉन्च किया था, लेकिन आज तक मैंने एडवर्टाइजिंग से एक रुपए भी वहां से अर्न नहीं किया है, यानी कि I was not a part of the YouTube partner program. तो क्या हुआ कि जैसे ये ईमेल मेरे पास में आई और मुझे पता लगा इस नई टर्म के बारे में, तो मैंने इमीडिएटली रजिस्टर कर लिया यूट्यूब पार्टनर प्रोग्राम के लिए। और मैंने सोचा कि एक दो दिन में मैं यूट्यूब पार्टनर प्रोग्राम में आ जाऊंगा, उसके बाद में मैं जाकर के मोनेटाइजेशन को ऑफ कर दूंगा, क्योंकि वहां पर अंदर एक सेटिंग होती है कि जहां से मोनेटाइजेशन को ऑन भी कर सकते हैं, ऑफ भी कर सकते हैं। बट द प्रॉब्लम वाज कि जब मैंने उसके लिए रजिस्टर किया तो वहां पर वो शो कर रहा था कि दो महीने लगेंगे ये अप्रूव होने में। तो ये जो दो महीने का टाइम वहां पर शो कर रहा था, ये एक्चुअल में मेरे लिए एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम थी, क्योंकि इसका मतलब क्या था कि एक जून से जैसे ही ये नई टर्म अप्लाई हो जाएगी तो मेरे चैनल पर एड चलनी शुरू हो जाएगी और वो एड का पैसा मेरे पास में नहीं आएगा, क्योंकि मेरे पास में आता तो मैं फिर भी एक बार को चैरिटी में दे देता, वो पैसा सारा का सारा यूट्यूब के पास में जाएगा। तो दो प्रॉब्लम्स हो गई ना मेरे लिए, एक तो मेरे चैनल पर एड्स आ गई जो मेरे को बिल्कुल भी पसंद नहीं है, दूसरा वो सारा का सारा पैसा यूट्यूब के पास में जाएगा और चैरिटी में नहीं जाएगा। तो उसके बाद में मैंने दो दिन तक वेट किया कि शायद मेरा जो चैनल है वो यूट्यूब पार्टनर प्रोग्राम में एनरोल हो जाए, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। तो फिर मैंने डिसीजन लिया एक ओपन लेटर लिखने का यूट्यूब को, जो आप लोगों ने देखा होगा, जो मैंने अपने सारे सोशल मीडिया अकाउंट्स पर शेयर किया, यानी कि यूट्यूब पर, फेसबुक पर, ट्विटर पर, इंस्टाग्राम पर, सब जगह। और मैं आप सब लोगों को अपने पूरे दिल से थैंक्स करना चाहूंगा, क्योंकि ये आप लोगों की मेहनत है, क्योंकि आप लोगों ने उसको जगह जगह पर शेयर किया, रीट्वीट किया, टैग किया और फाइनली वो बात यूट्यूब के जो डिसीजन मेकर्स हैं उन तक पहुंची। और फिर उसके बाद में मेरे पास में यूट्यूब से एक ईमेल आई जिसमें क्लियरली ये मेंशन था कि आपका जो चैनल है वो अब यूट्यूब पार्टनर प्रोग्राम में एनरोल कर लिया गया है और अब आपके पास में पूरा राइट है कि आप चाहें तो मोनेटाइजेशन को ऑन करिए, चाहे तो ऑफ करिए। तो पीछे से जब मैंने देखा तो मेरी सारी वीडियोस में मोनेटाइजेशन ऑफ है। इसी वजह से अभी एक जून से आपको कोई भी ऐड नहीं देखने को मिल रही है मेरी किसी भी वीडियो में। तो ये हम सबकी, यानी कि आपकी और मेरी एक बहुत बड़ी जीत है। So I would like to thank you once again from the bottom of my heart for all that you have done. तो अब आगे के लिए मैंने ये डिसाइड किया है कि आपसे मेरी जो भी नई वीडियोस अपलोड होंगी उसमें से हफ्ते की छह वीडियोस अपलोड होंगी एस एम टीवी पर और एक या दो वीडियोस अपलोड होंगी यूट्यूब पर, जिससे कि अगर फ्यूचर में कभी दोबारा से अगर कोई ऐसी नई टर्म्स एंड कंडीशंस आती हैं यूट्यूब की या फिर कोई नई पॉलिसीज आती हैं जिससे कि मेरे को प्रॉब्लम है, तो मैं अपने इस चैनल को डिलीट कर सकता हूं और अपनी सारी यूट्यूब की जो वीडियोस हैं, यानी जो पुरानी वीडियोस हैं, उनको मैं एस एम टीवी पर अपलोड कर सकता हूं। और यहां पर एक बहुत अच्छी खबर यह है कि एस एम टीवी को लॉन्च किए हुए हमको सिर्फ एक हफ्ता हुआ है और ऑलरेडी वो एक बहुत बड़ी सक्सेस बन चुका है, यानी कि वहां पर 10 लाख से ज्यादा विजिटर्स ऑलरेडी आ चुके हैं पिछले एक हफ्ते के अंदर अंदर। तो अभी तक मैंने जो भी कुछ कहा है अगर उसको एक लाइन में समअप करना हो तो वो ये है कि अब मेरी जो नई वीडियोस हैं वो सारी SMTV पर अपलोड होंगी और उसमें से कुछ यूट्यूब पर अपलोड होंगी। और अगर फ्यूचर में कभी कोई प्रॉब्लम होती है, जिसके चांसेस बहुत कम है क्योंकि राइटिंग में मेरे पास में कंफर्मेशन आ चुका है यूट्यूब से कि मोनेटाइजेशन का पूरा कंट्रोल मेरे हाथ में है, तो अगर फ्यूचर में फिर भी कोई प्रॉब्लम होती है तो पूरी तरह से हम SMTV पे शिफ्ट हो जाएंगे। अगर वो प्रॉब्लम नहीं होती है तो ये दोनों प्लेटफॉर्म्स चलते रहेंगे। अगर आपको हफ्ते की एक दो वीडियोस देखनी है और उसमें आपका काम चलता है तो बहुत बढ़िया है, वो यूट्यूब पर अपलोड होती रहेगी। लेकिन अगर आप मेरी सारी वीडियोस देखना चाहते हैं उसके लिए आप SMTV पर जा सकते हैं और वहां पर जाकर के वो वीडियोस देख सकते हैं। Wish you all the best and thank you so much for your support.